कि अब आइज दो कि अब आइज दो कि अब आइज दो कि नवसकार दोस्तों मैं काफी दिनों से अब वीडियो अप्लोड नहीं कर पा है कुछ व्यक्तिकत करणों से लेकिन अब मैं बिल्कुल फिरी हूँ और अब आप लोग के सामने में लगभग प्रतेक सप्ता या सप्ता में दो दिन भी वीडियो अप्लोड करता तो चलिए मैं आज बात करने वाला हूँ अस्टिक्ट सिक्षक वर्सिस पॉलाइट सिक्षक तो प्रतेक सिक्षक की कुछ एडवांटेज होती है कुछ डिसडवांटेज होती है कुछ उसकी खासित होती है कुछ उसकी कमिया होती है तो इन डोंट पी फ्रेंड ली टोंट डोंट बीफ & और यहग स्टीक के क्लास में स्ट्रूडен उत्ता खुल करके नहीं बोलते हैं वह सिक्षक के साथ उत्ता दोस्ताना विभार नहीं कर पाते हैं फिर है देज़े हाब'S स्टिक टीचर से लोग डरते हैं इसके कारण जो है सो क्लास में बिल्कुल एक डर का महल होती है और विद्यार्थी बहुत सारी बातों को नहीं फ्रीली नहीं पूछ पाते हैं कि जब कभी भी सिक्षक ऐसे स्टिक्चर प्रहा रहे होते हैं तो बच्चा डर के वज़ा से कोई सवाल उसके मन में आती भी है तो डर से नहीं पूछते हैं यह उसका डिस अड्वांटेज हुआ फिर है क्रैम लेशन वनली यदि सिक्षक कोई टास्क देते हैं याद करने के तो बिना कॉंसेप्ट को क्लियर किये हुए बचे सिर्फ इसको रट लेते हैं डर से जिसे क्या होता है कि कॉंसेप्ट क्लियर नहीं हो पाती है और इस वज़य से यहां पर मैंने लिखा है बैड इफेक्ट इन टीचिंग लर्निंग प्रोसेस फोर वीक स्टुरेंट जो ते इससे क्या-kया नुक्षान होता है और उसके सिर्फ नुक्षान ही नहीं होता है उसका कुछ फाइदा भी होता है तोस стр वो फाइदा क्या-क्या-किछी ए उस पर यहां पर हमने बात किया है कि ऐस्टुंड होते हैं उसके क्लास में बिल्कुल बच्चे or होते हैं और discipline व्यक्ति के जीवन में कितना important role होता है आप समझ सकते हैं तो व्यक्ति में discipline एक वियावियर उसमें develop होती है और वह जीवन में काफी आगे तक जाते हैं प्रोवेश करते हैं बच्चे तो यह चीश जो है जो है मुझे डाट सकते हैं मुझे अन्य तरह से पंश्व कर सकते हैं इसलिए सिक टीजर का क्लास में जो बची होते हैं वह बिल्कुल अप्टुड होते हैं रहे में लिखा है देरिजन कि पीस्फूल होता है चुकि जारती में डर होता है जिसके वज़ासे कोई बच्चा कोई हल्ला नहीं करता है और किसी तरह का कोई हरकत नहीं करता है जिसे की class 색깔 rules regulation के against homework हो तो इस तरह से यह कुछ बाते हैं जो अस्ञेटिक टीचर, के लिए positive हैny और च्टिस पर भीमाई बात करने बाला हूं तो यहां मैंने लिखा है है अस्तुरेइंट म produção अस्ट। डेनभाइग क्लास में हल ला करते हैं जस्तिकश्र होते हैोगे can अ सुझेर अस्तुरेश अस्तुरेश्स में क्लाश हेल्ला करते हैं दर के क्लास में पर नहीं होता है जिस वजह से वह वर्क सही धंग से नहीं कर पाते हैं नौट्य एस टीचर जो नौट्य इस्ट होते हैं जो क्लास के जो जिसको बदमास बच्चे कर सकते हैं वह अने बच्चों को तो तंग करते हैं सासा सिक्षक वह किसी प्रकार से तंग करते हैं जिस वजह से विद्यार्थी के बीछ जो teaching learning process होना चाहिए वो प्रभावित होता है मैंने यह आप लिखा effective teaching learning process क्योंकि जिस चीज के लिए जिस चीज को करने के लिए सिख्छा क्लास में इन करते हैं वह सही धंग से नहीं कर पाते हैं तो इस तरह से यह उसके disadvantage हुए कुछ advantage भी इसके है advantage क्या है student become friendly जो प्लाइट टीचर होते हैं उनके क्लास में बच्चे हलका मसुष करते हैं टेंसन फ्री मसुष करते हैं और वह बहुत ही होती है तुरत वह सवाल सिक्षक से करते हैं और इस तरह से उनको जवाब मिलता है तो उनके अंदर बिल्कुल क्लिर कॉंसेट होती है इनवाफ्मेंट आफकल इस नोट बॉरी चुकिंग वहां पर हसी मज़ा का महौल होता है काफी रिलाक्स मूड में बच्चे पड़ते जिक्षक भी काफी रिलाक्स मूई होते हैं तो यह इसके कुछ पालू है कुछ पॉजरी पालू है ये इस तरह से हम लोगों दीखा कि a stick teacher के भी कुछ positive पखलू है negative पखलू है और ओला टीचेर के भी कुछ filtWaloo है कुछ negative पखलू है तो हमने जो विचार ही David मर्स किया मन्थन-चिंतन किया उसके peroxy ya पाया कि याकिर हमें बना कैसे यह हम स्पिक्ष्छत हैं तो हमें कैसा सिख्षक बना चाहिए या तो हमने यह पाया कि हमें बैलेंस बनना चाहिए और नहीं बहुत ही टाइट बहुत ही लूज होना चाहिए इसलिए यदि कहा भी जाता है कि यदि वीना कतार को कस दी लूज छोड़ दोगे तो भी आवाज नहीं निकलेगी और द बैलेंस टीचर होना चाहिए इसमें 245 गुन मैंने बताया है कि दोंट भी हाडली और हाडली स्टिक्ट और लूज नहीं बहुत हाड हो यह और बहुत लूज होना है एक बैलेंस बना के चलना है और बैलेंस बना करेंदी हम चलते हैं तो हमारा जो पॉड़क्टिवीटी है व वह लगभाग 60% होती है और जो अस्टिक्टीचर होते हैं उसके उसका जो पॉड़क्टिवीटी होती है वह 70% होती है और जो बैलेंस टीचर होते हैं उनकी पॉड़क्टिवीटी जो है सो 80 से 90% तक हो शकती है यदि वह बैलेंस टीचर के रूप में दोनों के गुन यानि प्रभावित नहीं होता है और बच्चा अधिक सधिक लाग उठा पाता है तो यहां पर मैंने लिखा है क्लास में जो बैलेंस टीचर अपने आपको समझते हैं तो पहले जो टॉपिक को प्रहाना होता है उसके बिल्कुल कमांड होना चाहिए ताकि बच्चा किसी भी तरीके से प्रस्न को करें उसका जबाब जो है सोब हर तरह से फणी मैनर में मैंनर में हर तरह से दिया जा सके फिर यहां पर मैंने लिखा है नोबडी क्रॉस लिमिट जोकि यहां पर यह जो यह जो एक रेखा है सिमा रेखा है इस सिमा रेखा को क्रॉस करने नहीं करना है यदि विद्यार्थी है तो विद्यार्थी को समझना है कि मैं विद्यार्थी हूँ और सिक्षक को भी समझना है कि हम मैं एक सिक्षक हूँ और दोनों को एक दुसरे को शम्मान करना चाहिए तभी जो ह अपने अपने लिमिट को क्रॉस नहीं करेगा तो निशीत रूप से वेतर जो रिजल्ट है जो प्रोड़क्टिविटी है वह हमारे हमें मिलेगी फिर मैंने यहां पर लिखा है क्रियेट वैरियेशन वैरियेशन विविद्दता चाहिए अब एक ही मोने टोनी एक ही तरह से द जख मेरे अपने हैं मेरे नजदीके हैं मेरे हर समस्या को समझने वाले हैं हम Anybody को उनके नाम से बुला सकते हैं और उसको यह मशूर्ज करा सकते हैं कि मैं उसका सुल्चिन तक हूँ तो इस तरह से यदि हम एक बैलेंस टीचर के रूप में वर्क करते हैं तो निसीत रूप से हम बच्चों को भी इस पुपलर होंगे और हमारा जो वर्क है हमारा जो प्रोशेश है हमारा जो टीचिंग का उदेश है वो बिल्कुल सफल होगा और बच्चे के अंदर भी लर्निंग प्रोसेस अधिक से अधिक हो सकती है तो इस तरह से हमने बात किया आज अस्टिक टीचर वर्सेस पॉलाइट टीचर और मैंने लास्ट में बात किया एक बैलेंस टीचर का क्या रूतबा होता है क्य उसका फीचर होता है तो इस सब्सक्राइब के साथ मैं अपनी बातों करता हूं इसे तुरुप से वीडियो आप देखते हैं वीडियो को देखते रहे हैं लाइक कीजिए शेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए धन्यमाद